Welcome my channel. मेरे चैनल में आप लोग का स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यम्मी पूरे मछली का टेस्ट जैसा kundri का सब्ज़ी। चलिए हम बनाने चलते हैं। मैंने kundri को अच्छे से धो के इसे रख लिया है। कितना फ्रेश kundri है। अब इसे हम काट लेंगे। दोनों तरफ़ का भाग जो है काट के हटा देंगे। इसको दो पार्ट में हम काट के रख लेंगे। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा लें कि आने वाली हर नोटिफिकेशन आप लोग देख सकें। देखिए कितना अच्छा से हमने दो पार्ट में काट लिया है। चलिए हम इसको फ्राई करने चल रहे हैं। कढ़ाई को मैंने पहले से गर्म होने के लिए रख दिया था। इसमें हम दो चम्मच सरसों तेल रख देंगे। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तो इसमें जो हमने kundri काटा है वो डाल के इसे हम लाल करके फ्राई करेंगे। इसमें हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे कि अच्छे से ये गल जाए और इसके अंदर भी नमक चला जाए। देखिए कितना अच्छा से फ्राई हो गया है। अब इसे हम अलग बर्तन में निकाल लेंगे। अब इसका हम ग्रेवी तैयार करेंगे। ये पूरे मछली का टेस्ट जैसा लगता है। इसमें पहले से तेल था, इसमें थोड़ा सा तेल और डाल के तेल गर्म हो गया है। इसमें हम सरसों का फ़ोरन डाल देंगे। फ़ोरन अच्छे से पक गया है तो इसमें दो से तीन चम्मच हम सरसों लहसुन का पेस्ट डाल के इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और गोल मिर्च पाउडर थोड़ा सा डाल के मिक्स कर लेंगे। इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल के इसको हम मिक्स कर लेंगे। अब इसे हम मसाला को फ्राई करेंगे। नमक टेस्ट के अनुसार डालें, याद रखें कि पहले नमक आप डाल लिया था, इसलिए हल्का ही डालें। देखिए साइड साइड से तेल भी छोड़ दिया है। अब इसमें हम जो फ्राई करके kundri रखे थे वो डाल देंगे कि थोड़ा मसाला इसमें भी फ्राई हो जाए, kundri में भी। अब इसे हम ढक ढक के फ्राई करेंगे कि थोड़ा सा जल्दी से पक जाए। इसमें हम कस्तूरी मेथी भी ऐड कर रहे हैं। मैं फिर से कर रही हूँ आप लोगों को, अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले और मेरी वीडियो को लाइक करें। देखिए कितना अच्छा कलर भी आ गया है। देखिए तेल भी छोड़ रहा है। ये अच्छे से फ्राई हो गया है, लाल हो गया है। अब इसमें हम ऐड कर रहे हैं पानी। अगर फ्राई आप खाना चाहते हो तो फ्राई रहने दें। हम इसको ग्रेवी वाला बना रहे हैं, इसलिए थोड़ा सा पानी ऐड करके इसको हम ढक देंगे पाँच से दस मिनट के लिए। इसको हम उबलने देते हैं। देखिए कितना अच्छा कलर भी आ गया हुआ है और ये पक्के रेडी भी हो गया है। अब गैस को हम बंद कर देंगे और इसे गर्मा गर्म हम रोटी, चावल और ये मकई की रोटी या चावल की रोटी ये सब के साथ आप गर्म सर्व करें, बहुत ही टेस्टी बनता है। प्लीज़ मेरी वीडियो को सपोर्ट करें, मेरे वीडियो तक, मेरी वीडियो में अंत तक बने रहें आप लोग। देखिए कितना अच्छा लगा। ऊपर से हम धनिया का पत्ता रख देंगे, इससे देखने में और भी सुंदर लगेगा और खाने का भी टेस्ट बढ़ जाएगा। अगर है तो डालें, अगर नहीं है तो स्किप कर दीजिए।
मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबा लें कि आने वाली हर नोटिफिकेशन आप लोग देख सकें और मेरी वीडियो को लाइक भी करें, कमेंट्स में बताएँ कि कैसा बना।